आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे maceration के बारी में maceration जो की one of the extraction method है तो किस तरीके से किसी भी crude drug में जो desirable chemical constituents हैं उसको extract किया जाता है means separate out किया जाता है by the maceration method तो इसी को आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं तो maceration process को हमने यहां पर practically demonstrate किया हुआ है तो हमने यहां पर जो sample crude drug लिया हुआ है maceration process को समझाने के लिए वो है रॉल्फिया रॉल्फिया जिसको हिंदी में सर्पदंधा कहा जाता है और उसको हमने दूसरा जो टाइना डिश देख रहे हैं इसको powder form में convert के लिया है तो जो powdered रॉल्फिया में सर्पगंदा है उसका ही हम extraction करेंगे by the maceration process और third हमने लिया है यहां पर conical flask stopper conical flask लिया हुआ है तो सबसे पहले क्या करेंगे हम specified quantity जो है रॉल्फिया पॉडर का वे कर लेंगे means crude drug को वे कर लिया जाता है specified quantity और उसको stopper conical flask में हम transfer कर दे रहे तो आप यहां पर रेख सकते हैं हमने powder crude drug को conical flask में transfer कर दिया अब इसके बाद क्या करेंगे इसके बाद हम sufficient quantity के measured solvent है उसको हम transfer करेंगे तो हमने यहां पर solvent लिया हुआ है वो है alcohol तो alcohol को हम specified जो volume में उसको measure कर लेंगे और उसको फिर conical flask जिसमें हमने मुटॉल्फिया का powder डाला है उस conical flask में transfer कर देंगे और इसके बाद stopper लगा देंगे conical flask का और उसके बाद उसको shake करेंगे और shake करने के बाद इसको specified time तक उसको रख दिया जाता है specified time means कुछ minutes से लेके कुछ hour तक या तो specified days तक उसको रखा जाता है तो IP के according maceration process में up to 7 days तक उसको रखा जाता है और intermittent means बीच बीच में हम उसको shake करते हैं after specified period of time उसको क्या करते हैं हम filter कर लेते हैं हमने यहां पर filtration के लिए again funnel और filter paper लिया हुआ है और conical floss के content को हम funnel में transfer करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं नीचे हमने beaker रखा हुआ है और filter होने की बाद जो filtrate है वो beaker में collect होते जा रहा है filtration के बाद जो mark है means filter paper में जो residue रह गया है उसको प्रेस किया जाता है और नीचे filtrate को collect करते हैं यह अलकोहली extract है यॉल्फिया का जिसको हमने maceration process से extract किया Thank you very much for watching this video